मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में जानकारी देंगे कि मेष राशि वालों का december 2022 में करियर कैसा रहेगा, स्वास्थ्य, प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन, शिक्षा, उच्च शिक्षा, इन सभी में स्थिति आपकी कैसी रहने वाली है। बात करें स्वास्थ्य की तो इस महीने स्वास्थ्य पूरा माह आपका उत्तम बना रहेगा। लग्नेश मार्गी अवस्था में धन भाव पे यानी द्वितीय भाव पे बैठे हुए हैं। साथ ही साथ सूर्य, बुध और शुक्र शुरुआत में अष्टम भाव में विराजमान हैं। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, धन भारी मात्रा में पूरा महीना आपके पास आता रहेगा। पैसे की कोई भी दिक्कत इस महीने आप महसूस नहीं करोगे december 2022 में। इसके अलावा अगर शिक्षा की बात करें तो जितने भी विद्यार्थी हैं उनके लिए 15 दिन का समय तो ठीक रहेगा, 15 तारीख तक, और 15 दिन के बाद जो समय है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। जैसे ही शिक्षा के स्वामी आपके भाग्य भाव पे जाएंगे तो पहली चीज़ तो शिक्षा आपकी अच्छी हो जाएगी, दूसरी चीज़ भाग्य प्रबल रूप से आपका साथ देने लगेगा। इसके अलावा प्रेम संबंध की यदि बात करें तो प्रेम संबंध भी आपका ठीक ठाक चलता रहेगा, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन शुरुआत में आपका प्रेम संबंध गड़बड़ा सकता है आपके वाणी के चलते, क्योंकि वाणी दोष इस महीने बहुत ज़्यादा रहेगा। अगर आप जल्दबाजी से काम करोगे, वाणी पे नियंत्रण नहीं रखोगे तो आपकी दिक्कत प्रेम संबंध में भी हो जाएगी और कहीं ना कहीं परिवार से भी मतभेद हो जाएगा। वैवाहिक जीवन आपका सामान्य रहने वाला है। शुरुआत के तीन चार दिन, तीन चार दिन के बाद वैवाहिक जीवन भी अच्छा हो जाएगा। यानी कि शुक्र जैसे ही 5 दिसंबर को ये भी भाग्य भाव में गोचर करने लगेंगे तो शुरुआत के 5 दिन तो वैवाहिक जीवन में हो सकता है थोड़ा बहुत नोक झोंक बन जाए, लेकिन उसके बाद स्थितियां अनुकूल हो जाएंगी। इसके अलावा अगर यात्राएं देखें तो यात्राओं के लिए समय की चाल अच्छी बनी हुई है। जो लोग यात्रा करना चाहते हैं, देश विदेश जाना चाहते हैं, जाइए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप नौकरी में हैं तो नौकरी में भी अच्छी स्थिति आपको देखने को मिलेगी और व्यापार में हैं तो व्यापार में भी समुचित लाभ पूरा महीना आपको देखने को मिलेगा। तो सभी क्षेत्रों में आप बाजी मार ले जाओगे। सावधानी इतनी बरतनी है कि शुरुआत में मंगल सूर्य आमने सामने हैं, तो ऐसे में थोड़ा गाड़ी वाहन संभल के आप चलाइए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो चोट चपेट जैसी संभावना बनी हुई है।
उपाय के रूप में बजरंग बाण या हनुमान चालीसे का नित्य प्रतिदिन आप पाठ करें ताकि स्थितियां अनुकूल बनी रहें। जल्दबाजी से मैं पुनः कहता हूं बचें और कोई भी निर्णय लें तो एक बार परिवार की राय मशविरा जरूर कर लें ताकि परेशानी आपको झेलनी ना पड़े। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।